जीवन से जुड़ी हर छोटी बड़ी समस्या का समाधान लुपाए दोस्तों अगर आपने चमतकारी टोटके को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए क्योंकि इस चैनल के माध्यम से हम आपको कुछ ऐसे चमतकारी टोटके बताएंगे और उनकी चर्चा करेंगे जिसे अपना कर आप अपना जीवन और सुखद और सकते हैं तो दोस्तों देखते रहिए चमतकारी टोटके दोस्तों वर्तमान समय में लगभग हर आदमी के जीवन में कोई ना कोई परेशानी चल रही होती है ऐसा कोई भी आदमी नहीं है जो कि अपने जिन्दगी से पूरी तरह सत्विष्ठ हो और पूरी तरह से सुखी हो शास्त्रों में हमारे जीवन से जुड़ी प्रतेक छोटी बड़ी समस्या के निवारण को बताया गया है दोस्तों एक उपाय तो यही है कि हम अपनी महनत और बुद्धी से इन समस्याओं का समाधान करें और दूसरा तरीका यह है कि हम धार में कर्म करें पूजा पाठ करे हमारे जीवन में जितने भी सुक दुख आते हैं वो सब हमारे द्वारा किये गए कर्मों के कारण ही आते हैं यदि हम अच्छे कर्म करते हैं तो दुख का समय जल्दी निकल जाता है हमारे शास्त्रों में पाच जीव ऐसे बताये गए हैं कि जिनको खाना खिलाने से हमारे जीवन में आने वाली सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं और जीवन में सुख शांती आ जाती है तो दोस्तों आईये जानते हैं कि ये 5 जीव कौन से हैं और इनको खाने में क्या देना चाहिए दोस्तों सबसे पहले हैं गाये गाए को रोटी या हरी घास खिलानी चाहिए गाए को रोटी और हरी घास खिलाने से बहुत से चमतकारिक फल मितने हैं व्यक्ति की कुंडली में जितने भी ग्रहदोश होते हैं वो सब शान्त हो जाते हैं दोस्तों गाय को पूजनिये और पवित्र पशु माना जाता है जो व्यक्ति गाय की सेवा करता है उसका जीवन सुख शांती से व्यतीत होता है और उसे जीवन में सभी सुख प्राप्त होते हैं आईए जानते हैं कि कर्ज से मुक्ति, दुश्मनों के भै से मुक्ति, पैसों की तंगी से मुक्ति और संपत्ती के मामले में सफल्टा के लिए किन जीवों को क्या खिलाना चाहिए? इसके बाद आता है दोस्तो पक्षी, पक्षियों को अनाज के दाने खिलाएं पक्षियों को अनाज के दाने खिलाने से आर्थिक स्थिती में सुधार होगा जो व्यक्ति अपना व्यवसाय करते हैं उन्हें प्रतिदिन पक्षियों को दाना खिलाना चाहिए पक्षियों को दाना खिलाने से व्यवसाय में तरक्की होती है दुश्मनों का डर खत्म करने के लिए भी एक उपाय होता है जब किसी व्यक्ति को दुश्मन परेशान करते हैं और उसे दुश्मनों का भै लगा रहता है तो उन्हें नियमित रूप से कुत्ते को रोटी खिलाने से दुश्मनों का डर खत्म हो जाता है कुत्ते को रोटी खिलाने से शनी के दोश भी दूर हो जाते हैं, जिन लोगों को कर्ज से मुक्ती चाहिए उन्हें चीटियों को शक्कर या आटा खिलाना चाहिए, चीटियों को आटा और शक्कर खिलाने से कर्ज जल्दी उतर जाता है, धन से संबंधित कारियों में जो पुरानी जमीन जायदाद उनके हाथों से निकल चुकी होती है या कोई कीमती चीज खो गई होती है तो रोजाना आटे की गोलियां बनाकर मचलियों को खिलानी चाहिए मचलियों को आटा खिलाने से बहुत फाइदा मिलता है यदि हम मचलियों को नियमित रूप से आटा खि और उसे बहुत अधिक पुन्य मिलता है। दोस्तों इस वीडियो को अपने परिवार जनों के साथ जरूर शेयर कीजिए। देखते रहिए चमतकारी टोटके।